Welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम समझेंगे इरिटेबल बोवेल सिंड्रोम के बारे में कि भाई ये क्या होता है, क्यों हो जाता है, क्या इसके लक्षण हो सकते हैं और क्या इसका इलाज हो सकता है, सब कुछ जानेंगे। सो वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों यहाँ पे बात की जाए इरिटेबल बोवेल सिंड्रोम की, तो ये क्या एक मेडिकल टर्म है, ठीक है। इसको आप नॉर्मल भाषा में ऐसा समझ सकते हैं भाई आपके पेट में डायरिया हो गया, आपके पेट में जो है कॉन्स्टिपेशन हो गया, तो इंटेस्टाइन के अंदर डायरिया, कॉन्स्टिपेशन, इसी सब के जो ये लंबे समय तक जब ये चीज़ चलती है और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन के साथ, उसे बोलते हैं आईबीएस, ठीक है। तो नॉर्मल सी बात है भाई, हर व्यक्ति के पेट में गैस बनती है, हर व्यक्ति को कब्ज हो ही जाता है। लेकिन कई बार आंतों में, जो बड़ी आंत होती है उसमें कई बार कोलाइटिस हो जाता है, ठीक है। देखा गया ये है कि भाई कोलाइटिस मतलब कि बड़ी आंत में इन्फेक्शन की वजह से भी होता है ये, तो आईबीएस डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो जो नॉर्मल गैस होती है जो बनती है, नॉर्मल डायरिया होता है, कॉन्स्टिपेशन होते हैं, उसके अलावा अगर ये सारी कंडीशन एक साथ इकट्ठी हो जाए और लंबे समय तक किसी व्यक्ति के साथ चलें तो उस कंडीशन को बोलते हैं आईबीएस सिंड्रोम, ठीक है। तो ठीक है भाई, ये तो हो गया कि भाई ये क्या होता है। आप समझें कि भाई इसका कारण क्या होता है। अगर किसी व्यक्ति को आईबीएस की समस्या हो रही है, भाई उसके पेट में दर्द होता है, पेट फूला फूला रहता है, भारीपन लगता है, जलन पड़ती है पेट में, एसिडिटी हो जाती है बहुत ज़्यादा, तो ये तो नॉर्मल से सिम्टम्स होते हैं। प्रॉब्लम क्या आती है कि आईबीएस में अगर आप इन चीज़ों को ध्यान नहीं देंगे तो ये चीज़ें और बढ़ेंगी और धीरे धीरे ये पाइल्स का रूप भी ले सकती है, ठीक है। ये कोई बड़ी बात नहीं है कि आपका जो पेट खराब हो रहा है, लंबे समय तक कब्ज रहने से आपको कई बार ब्लीडिंग हो सकती है, लेटरिन के वक्त ब्लीडिंग हो सकती है या पाइल्स डेवलप हो सकता है। तो इसलिए इसको समझना जरूरी है ताकि ये नेक्स्ट लेवल पर ना जाए कंडीशन, ठीक है। सो खैर आप समझते हैं कि ये किन कारणों से हो सकता है। पहला कारण तो होता है दोस्तों आदतें। लोगों के खाने पीने की आदतें बहुत खराब हो चुकी हैं। कभी भी कुछ भी खा रहे हैं, कुछ कहीं पे भी जाके कुछ भी खा लेते हैं, इस वजह से उनका पेट खराब रहता है। दूसरी आदत है कि भाई हर व्यक्ति का एक बॉडी फंक्शन अलग अलग होता है, ठीक है। तो आप सोचें कि भाई वो व्यक्ति 10 रोटी खाता है तो हम भी 10 रोटी खा लें, तो ये बॉडी फंक्शंस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। कि भाई कई बार आदमी ये समझता नहीं है और ज़्यादा खा लेता है या कम खाता है, उसकी बॉडी रिक्वायरमेंट के अनुसार वो कम खाना खाता है, तो अभी ये डेवलप होता है। उसके अलावा एक कारण होता है भाई साइकोलॉजिकल कि भाई स्ट्रेस, आदमी एंजाइटी में पहुंच जाता है, ठीक है, उस वजह से भी ये पेट वगैरह खराब हो जाता है। आदमी का सिर दुखता है, आदमी बोलता है भाई मेरा पेट खराब हो रहा है इस वजह से, या उसको चेस्ट पेन होने लगता है तो बोलता है भाई मेरा पेट खराब हो रहा है। सो देखा जाए ओवरऑल जो भी आईबीएस के सिम्टम्स होते हैं वो तरह तरह से दिख जाते हैं। वहीं पे बात की जाए कई बार ऐसी बीमारियां होती है जिनकी वजह से लंबे से लंबे समय तक लोग एंटीबायोटिक्स खाते हैं, तो उनकी वजह से भी ये डेवलप होता है क्या, आईबीएस, इरिटेबल बोवेल सिंड्रोम। अब ये शब्द को समझो आप, इरिटेबल बोवेल सिंड्रोम क्या होता है भाई? देखो, कोई भी चीज़ इरिटेट करती है, आप और हैं, मैं हूँ, कोई भी है, किसी व्यक्ति को नॉर्मल काम करना करता रहेगा, अगर उसको कोई चीज़ इरिटेट करेगी तो दिक्कत है। तो यहाँ पे जो हमारा जीआई ट्रैक्ट होता है, मतलब मुंह से लेकर नीचे रेक्टल एरिया तक, एनस तक, ये पूरा एक सिस्टम है, नॉर्मल वर्क कर रहा है, हर व्यक्ति के शरीर में नॉर्मल वर्क कर रहा है, लेकिन कई लोगों में ये इरिटेट हो जाता है। इरिटेट होने के कारण मैंने आपको बता ही दिए कि भाई ये इन आदतों की वजह से, ये खाना पीने की वजह से ये इरिटेट हो जाता है। तो ये बोवेल्स जो होते हैं, ये हमारी जीआई ट्रैक्ट का एक बोवेल बोल सकते हैं कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, बोवेल मूवमेंट्स होती हैं, इनमें क्या होता है, इरिटेशन आ जाता है, इसलिए इसे बोलते हैं क्या, irritable bowel सिंड्रोम। यहाँ पे आम भाषा में बोला जाए कि भाई आपका पेट खराब होना, मतलब कि उसका जो बोवेल मूवमेंट था वो गड़बड़ हो गया, इरिटेट हो गया। वो किन कारण से हुआ भाई? लाइफ स्टाइल के चलते, डाइट के चलते, कुछ भी, कुछ भी खा रहे हो आप, या प्रॉपर नींद नहीं ले रहा है आदमी, या जो है काम नहीं कर रहा, घर में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये कुछ कारण होते हैं ये बोवेल सिंड्रोम के, irritable bowel सिंड्रोम। तो ये क्या कई लोगों को पता ही नहीं चलता है कि उनको समस्या हो रही है, सोचते हैं ठीक है गैस की गोलियां खाते रहते हैं, और लंबे समय तक के गैस की गोलियां खाना भी नुकसानदायक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम समझते हैं कि ये कितने तरह का होता है। जब भी किसी व्यक्ति को आईबीएस की कंडीशन डेवलप होती है तो उसमें दो तरह का होता है, दो कंडीशन ज़्यादा डेवलप होती हैं, सी और डी, कॉन्स्टिपेशन और डायरिया। दोनों का इलाज अलग अलग होता है, दोनों की सावधानी अलग अलग होती है, दोनों के लक्षण अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो पहले समझते हैं कॉन्स्टिपेशन को। इसमें क्या होता है दोस्तों, कब्ज जैसे बोलते हैं ना, इसमें क्या है कि आदमी फ्रेश होने जाएगा, लेटरिन करने जाएगा, उसकी लेटरिन उतरेगी नहीं, बहुत ताकत लगाना पड़ेगी, ठीक है। अब ये जब ताकत बहुत लंबे लंबे समय तक लगाएगा आदमी तो एक समय बाद ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, मसल्स बहुत नाजुक होती हैं, तो ये ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। तो ये क्या है, कॉन्स्टिपेशन बहुत बेकार चीज़ होती है, ठीक है। तो ये लंबे समय तक भी नुकसानदायक होता है। इसी का एक पार्ट होता है कॉन्स्टिपेशन। इसमें क्या है, आदमी को है पानी वगैरह कम पीता है या आंतों में से पानी खत्म हो जाता है, तो वो फीकस जो है वहीं जमा रह जाता है। दूसरा बात करें दोस्तों यहाँ पे डायरिया की, तो डायरिया में क्या होता है, दस्त लग जाते हैं, लूज मोशंस हो जाते हैं बहुत ज़्यादा में। कई लोगों को ये लूज जो डायरिया और कॉन्स्टिपेशन में अंतर पता नहीं होता है, तो आज समझ लो कि कॉन्स्टिपेशन में जो फीकस होता है वो टाइट हो जाता है और डायरिया में बहुत ढीला हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए डायरिया में दस्त लगते हैं, नॉन स्टॉप आदमी लेटरिन जाता है, कईयों बार जाता है, और कॉन्स्टिपेशन में जाता ही नहीं है, जाता है उतरती नहीं है। तो ठीक है, दोनों कंडीशंस हैं। अभी समझते हैं कि भाई कॉन्स्टिपेशन का इलाज, इसमें आपको इसबगोल लेना है। इसबगोल क्या होता है भाई, ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होता है, इसके अंदर फाइबर्स होते हैं, ठीक है, फाइबर सप्लीमेंट होता है एक प्रकार से, तो फाइबर ज़्यादा से ज़्यादा लेना। उसके अलावा आप लैक्सेटिव ले सकते हो, लैक्सेटिव के ऊपर वीडियो है मेरा, इवेक्ट वगैरह ये सब ले सकते हैं। इलाज की बात कर रहे हैं कि इसमें क्या इलाज दिया जा सकता है अगर IBS है तो, आईबीएस है तो देखा जाता है कि किस तरह का आईबीएस है भाई, कॉन्स्टिपेशनल है या डायरियल है। तो यहाँ पे अगर फाइबर देंगे तो भी ठीक हो जाएगा, लैक्सेटिव देंगे तो भी ठीक हो जाएगा। कुछ लुपिप्रोस्टोन दवाइयाँ होती हैं वो भी देते हैं। बात की जाए डायरिया की, तो डायरिया में क्या लोप्रामाइड चलेगा, इमोडियम चलेगा, ये ड्रग्स होती हैं, इनके द्वारा जो है डायरिया को ख़त्म किया जा सकता है। एक एंटीबायोटिक होता है दोस्तों यहाँ पर रिफैक्सिमिन, इसको भी दिया जाता है।
बहुत सारे डॉक्टर्स रिफैक्सिमिन को इस्तेमाल करते हैं, एंटीबायोटिक है, क्योंकि ये कई बार आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है, उस वजह से डायरिया डेवलप होता है। उसके अलावा डायरिया में ये भी देखा जाता है कि भाई उसमें आंतों में कुछ ज़्यादा इन्फेक्शन तो नहीं है, तो उस कंडीशन में मेट्रो ऑर्निडाजोल ये सब चलता है, वो बात अलग होती है, ठीक है ना, ये अलग चीज़ होती है एंटी अमोबिक ड्रग्स। तो खैर यहाँ पर लोप्रामाइड, इमोडियम ये सब देते हैं, डायरिया को ठीक किया जा सकता है। अभी बात आती है कि भाई करना क्या है, बचना कैसे। भाई बचने के लिए तो ये है कि भाई आप हमेशा प्रॉपर अपना जांच कराते रहो एच पाइलोरी की, क्योंकि एच पाइलोरी के इन्फेक्शन की वजह से कई बार डेवलप हो जाता है। तो देखते रहो भाई आंतों में कहीं एच पाइलोरी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन तो नहीं है। उसके अलावा एंडोस्कोप कराते रहो, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा गड़बड़ी है तो एंडोस्कोप करा सकते हैं। नहीं दोस्तों कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए अगर आपको ऐसा लग रहा है IBS है तो। देखो भाई एक्सरसाइज आपको करना ही पड़ेगी, डेली एक्टिविटी ज़रूरी है, उसके अलावा कुछ नहीं करना है। भाई आप फल फ्रूट्स जो सब्जियां और फल होते हैं उनको खा सकते हैं, उससे कोई नुकसान नहीं। फाइबर ज़्यादा से ज़्यादा लें, फाइबर लेने के लिए आप सब गोल ले सकते हैं, तरह तरह के मार्केट में ब्रांड्स आते हैं वो भी ले सकते हैं। उसके अलावा बनाना, केला खा सकते हैं, केला एक नेचुरल लेक्सेटिव होता है, लेक्सेटिव लेना है तो आप केला खाइए ज़्यादा से ज़्यादा, तब आपका पेट भी ठीक हो जाएगा, कब्ज़ वगैरह ठीक हो जाएगी। उसके अलावा आपको जो है करना क्या नहीं है तो देखो भाई दूध एक हफ्ते के लिए बंद करना पड़ेगा। मीट नॉनवेज जो लोग खाते हैं वो ना खाएं, उससे ये चीज़ तकलीफ बढ़ती है। और साथ में जो भी स्टोरेज वाले प्रोडक्ट होते हैं जो रखे रहते हैं कई कई दिनों तक, उनमें कोई न्यूट्रिशन नहीं होता है, लेकिन वो खाते रहते हैं आप, वो सड़ता रहता है, तो वो नहीं खाना। तो ये चीज़ें नहीं करना। नींद प्रॉपर लेना है। कई बार देखा गया कि नींद ना लेने की वजह से स्ट्रेस में चला जाता है आदमी, उसका सिर दुखता रहता है और स्ट्रेस की वजह से ये कोर्टिसोल वगैरह गड़बड़ होते हैं, तो ये सब डेवलप हो जाता है। ये इनडायरेक्टली है, डायरेक्टली नहीं, लेकिन होता जरूर है। तो नींद प्रॉपर जरूरी है। तो इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए कॉन्स्टिपेशन और डायरिया कंडीशंस में पेट अगर गड़बड़ हो गया है, मरोड़ हो रही है, तो उसमें कुछ दवाइयाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि कौन कौन सी दवाइयाँ खाई जा सकती हैं। तो देखो भाई अगर पेट में मरोड़ हो रही है तो आप एंटीस्पाज्मोटिक ड्रग ले सकते हो भाई, साइक्लोपैम वगैरह आती हैं वो ले सकते हो, उससे पेट दर्द आराम मिल जाएगा। पैरासीटामोल से भी आराम मिल जाता है कई कंडीशंस में। उसके अलावा एंजाइम सिरप टैबलेट ले सकते हैं, एंजाइम से क्या डाइजेशन थोड़ा वर्क करेगा। उसके अलावा कोई भी लेक्सेटिव ले लो, एंटासिड ले लो। अगर आपको ऐसा लग रहा है भाई खट्टी डकार है, GERD ऐसी समस्या उत्पन्न हो रही है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल रिफ्लेक्स हो रहा है, तब आप उस कंडीशन में जो एंटासिड भी ले सकते हैं, एसी लोग वगैरह भी ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हमेशा याद रखो कि एसी लोग ज़्यादा भी नहीं खाना। कई लोग ऐसा खाते हैं कि बंद ही नहीं करते हैं, तो वो नुकसानदायक है। तो कभी भी एंटासिड को ज़्यादा भी नहीं खाना, बट यहाँ के कुछ समय के लिए अपना जो बॉडी फंक्शनल जो नॉर्मल है उसको करने के लिए आप ये सब ले सकते हो, ठीक है। तो जो बॉबल मूवमेंट इरिटेट हुआ था उसको नॉर्मल करना जरूरी है। सो यही होता है दोस्तों, IBS को ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, सिर्फ इतना ही भाई कॉन्स्टिपेशन डायरिया लोगों में लंबे समय तक डेवलप होता रहता है, उनको पता नहीं चलता।
और उसका रिस्क फैक्टर आप जान लो कि भाई क्या हो सकता है अगर आप ठीक नहीं करेंगे। देखो भाई, पहली चीज़ पाइल्स हो सकती है, पाइल्स हो जाएगा आपको, आप सोचेंगे अभी अचानक से कैसे डेवलप हो गया। दूसरा, आंतों के अंदर से ब्लीडिंग हो सकती है, कई दिनों तक इन्फेक्शन बनने के कारण खाना जब सड़ता रहेगा, आपको उतना के इग्नोर करेंगे, ध्यान नहीं देंगे, तो वो वहाँ पे ब्लीडिंग हो सकती है, ठीक है। तो कई बार उल्टी में ब्लड आ सकता है, तो वो अलग समस्या डेवलप हो जाएगी। उसके अलावा भाई आपको वीकनेस तो रहेगी रहेगी, आपके अंदर ताकत नहीं बचेगी, चक्कर आएंगे, बेहोशी होगी, हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, जाहिर सी बात है। तो ये कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं, इसलिए आईबीएस को समझना जरूरी है। तो अब क्या समझ में आया, ओवरऑल कंक्लूजन देखा जाए क्या है, अगर आपका पेट गड़बड़ हो रहा है नॉर्मल है, एक आध बार हो जाता है चलता, अगर बार बार हो रहा है तो सोचना है। अगर आपको टॉयलेट जाने में तकलीफ हो रही है चलेगा, अगर आपको हमेशा ही तकलीफ हो रही है तो सोचने वाली बात है। तो ये जो लंबे समय तक कंडीशन होगी उसे बोलते हैं आईबीएस। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें, नए चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।